Daily, weekly और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है LEO यानी कि सिंह के जून 2022 के मंथली राशिफल के बारे में, मंथली हॉरोस्कोप के बारे में। कैसा रहेगा LEO के लिए आने वाला महीना। इस राशिफल में आपके लाइफ के जो भी प्रमुख एस्पेक्ट्स होते हैं, general predictions, career, business, love life, married life, students, सेहत, इन सब चीज़ों को समन्वित किया जाएगा और इन सब के बारे में एक सामान्य विश्लेषण होगा। यह राशिफल कहाँ से देखें, लग्न से देखें, राशि से देखें? देखिए, इसका उत्तर मैं नहीं दे सकता। मैं कई बार समझा भी चुका हूँ। मैं कोशिश करूँगा कि इसके बारे में एक वीडियो बनाऊँ जल्दी ही। आपका क्या स्ट्रॉन्ग है, आपका लग्न स्ट्रॉन्ग है, आपका राशि स्ट्रॉन्ग है, आपको कहाँ से ज़्यादा रिजल्ट मिलते हैं या फिर आपको दोनों से ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं, ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा। मैं नहीं इंडिविजुअली बता सकता किसी को कि आप लग्न से देखें या राशि से देखें। कई लोगों को लग्न से अच्छे रिजल्ट मिलते हैं यदि उनका लग्न बली है तो, कई लोगों को राशि से अच्छे रिजल्ट मिलते हैं यदि उनकी राशि बहुत बली है तो। तो ये थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा कि आपको कहाँ से अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। मैं पर्सनली लग्न से देखता हूँ, बाकी ये इंडिविजुअल चॉइस आपकी रहेगी। क्या उपाय करना होगा वो आपको वीडियो के अंत में अवश्य प्राप्त हो जाएगा। तो शुरुआत करते हैं LEO यानी कि सिंह लग्न या राशि के आने वाले महीने के राशिफल का जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। शुरुआत करते हैं जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। सबसे पहले लग्न को देखेंगे तो लग्न पर शनि महाराज का सीधा प्रभाव रहेगा क्योंकि सातवीं दृष्टि रहेगी, कुंभ में रह के देखेंगे। और शनि महाराज 3 तारीख को वक्री हो रहे हैं, लंबे समय तक वक्री रहेंगे। हाँ, इससे कुंभ राशि को छोड़ देंगे जुलाई में, वापस चले जाएंगे मकर में, लेकिन इस महीने तो जून में तो यहीं पे रहेंगे। अब जब वक्री हो जाते हैं शनि तो और बली हो जाते हैं। कोई भी ग्रह वक्री होता है तो बली होता है। बली का मतलब ये नहीं कि नेगेटिव या पॉजिटिव, वो नेगेटिव पॉजिटिव इंडिविजुअल कुंडली पर डिपेंड करता है। जब ग्रह बली होता वक्री होता है तो बल उसको मिल जाता है। बहुत डीप में नहीं जाऊंगा, लेकिन षडबल होता है ग्रहों का, तो उस जब षडबल कैलकुलेट करते हैं तो जो भी ग्रह वक्री होता है उसको एक्स्ट्रा उसके पॉइंट्स मिलते हैं, मतलब कि वो बली हो जाते हैं। तो शनि महाराज यहाँ पे आपके बली हो जाएंगे और लग्न को देखेंगे तो ये अच्छा भी होगा, बुरा भी होगा। बिजनेस में आगे बढ़ सकते हैं, सोशल लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं, पॉलिटिक्स में घुसना चाहते हैं, ये महीना अच्छा है, कुछ ना कुछ चांस मिल सकते हैं।
भौतिक जीवन के लिए अच्छा रहेगा, लेकिन पर्सनल लाइफ के लिए बहुत अच्छा नहीं रहेगा। सबसे पहले तो क्योंकि वक्री हो जाएंगे तो आपकी जो मानसिकता है वो कभी-कभी नकारात्मक हो जाएगी, जो यूजुअली नहीं होती LEO के साथ, क्योंकि ये लोग बहुत सेल्फ मोटिवेटेड रहते हैं, इनके अंदर will power बहुत होती है, आगे बढ़ने का एक जुनून होता है। लेकिन क्योंकि आपके लग्न के स्वामी सूर्य और शनि, इनके बीच में बहुत अच्छा रिश्ता नहीं होता, तो जब भी शनि महाराज देखते हैं LEO को, उनके लग्न को, या कहीं से भी अगर कोई और भाव बनता है LEO का, तो उसको थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट ज़रूर डालते हैं। तो थोड़ा सा अपनी थिंकिंग में आपको सुधार करना होगा, ज़्यादा किसी नकारात्मक चीज़ में मत घुसिएगा, वरना वो आपके लिए थोड़ी प्रॉब्लमेटिक रहेगी। लग्न पर और किसी ग्रह की तो दृष्टि नहीं रहेगी। राहु का प्रभाव कह सकते हैं, क्योंकि नवे घर में है तो लग्न पंचम पड़ जाता है वहाँ से, तो वो भाग्य स्थान में है तो भाग्य में वृद्धि अवश्य होगी। और क्योंकि शुक्र के साथ रहेंगे बहुत लंबे समय तक, तो पैसा भी आपके पास अवश्य आएगा और भाग्य भी आपका उसमें साथ देगा। लग्न के स्वामी को देखेंगे, वो बैठे हैं 10वें घर में और 15 तारीख को चले जाएंगे 11वें घर में, तो दोनों ही अच्छे घर हैं। करियर में भी आगे बढ़ने के चांसेस मिलेंगे और भौतिक जीवन में इच्छा प्राप्ति के लिए, पैसों के लिए भी ये पूरा महीना अच्छा है, क्योंकि आपके लग्न के स्वामी का गोचर अच्छा रहेगा। तो ये सब तो आपके लिए अच्छा ही दिख रहा है। कुछ योगों की बात कर लेते हैं कि आपके लिए कौन-कौन से इस महीने प्रमुख योग बन रहे हैं। <clears throat> जैसा मैंने कहा, शश योग बन रहा है शनि महाराज द्वारा, और शनि वक्री हो जाएंगे तो ये और स्ट्रांग हो जाएगा, तो ये जो पंच महापुरुष योग है ये आपको और अच्छे फल देगा। इसके साथ ही शनि महाराज एक राजयोग भी बना रहे हैं, क्योंकि केंद्र के स्वामी हैं, केंद्र में ही बैठे हैं। सूर्य देवता राजयोग बनाएंगे क्योंकि वो लग्न के स्वामी हैं, केंद्र में बैठे हैं। और इसके साथ ही जो आपके बुध हैं वो एक लाभ योग बना रहे हैं, क्योंकि वो लाभ स्थान के स्वामी हैं और सूर्य महाराज जो कि लग्न के स्वामी हैं उनके साथ बैठे हैं, तो वो एक लाभ योग रहेगा। तो ये सारे योग बहुत अच्छे हैं आपके लिए। इसके साथ ही आपका पाश योग रहेगा, जो कि एक नाभस योग होता है, वो इस समय सबकी कुंडली में होगा, क्योंकि नाभस योग इसी तरह से बनते हैं, लेकिन सबकी कुंडलियों में अलग रिजल्ट देगा। तो जिस तरह से आपके लिए बन रहा है, ये मैं आपको एक ही चीज़ कहूँगा कि कहीं पे भी वो डिसीजन मत लीजिएगा जहाँ पर आप 100% ना हो, क्योंकि इस महीने इस पाश योग के कारण कुछ गलत निर्णय विदाउट अभी मतलब कि आप डिटेल्स में नहीं जाएंगे और तब कोई निर्णय ले लेंगे, वो आपके लिए बहुत भारी पड़ सकते हैं। गुरु मंगल योग बन रहा है आपके लिए, जो कि अष्टम भाव में है। ये थोड़ा अच्छा भी है, थोड़ा बुरा भी है, आ, क्योंकि बृहस्पति विपरीत राजयोग बनाएंगे तो ये एक तरह से अच्छा ही हो जाएगा। आ, लेकिन मंगल क्योंकि भाग्य स्थान के स्वामी है, अपने से 12वें में चले गए हैं, तो कहीं कहीं पे भाग्य का साथ थोड़ा सा कम मिलेगा। कहल योग भी आपका बन रहा है, ये भी अच्छा है, ये आपको एक स्ट्रेंथ देगा, एक will power देगा, आपको एक अथॉरिटी देगा अपने कार्य, अपने न केवल कार्य क्षेत्र में बल्कि लाइफ के हर एस्पेक्ट में। तो ये सारे अच्छे योग हैं, इनका फ़ायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा। विपरीत राजयोग आपका बहुत अच्छा बन रहा है बृहस्पति द्वारा। थोड़ा इमोशनल जर्नी रहेगी इस पूरे महीने में। यूजुअली जो LEO या सिंह लग्न राशि के जातक है, इमोशंस को हैंडल कभी कभी कर लेते हैं, ज़्यादा इमोशंस व्यक्त नहीं करते हैं, लेकिन ये महीना आएगा जब शायद आप थोड़े एक्सप्रेसिव रहेंगे, स्पेशली अपने दोस्तों के सामने या उन लोगों के सामने जिनको आप बहुत ट्रस्ट करते हैं। बहुत कुछ चलेगा इस महीने आपकी लाइफ में, पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में। कई कई जगह पे आपको मल्टीटास्किंग करनी पड़ेगी और उसके कारण लाइफ में थोड़ा स्ट्रेस भी पड़ेगा, थोड़ा तनाव भी आपकी लाइफ में उसके कारण से बढ़ेगा। अपनी लाइफ को आगे लेके जाने के लिए हो सकता है आपको किसी का साथ चाहिए होगा। अब ये मैं पर्सनल लाइफ में भी कह रहा हूँ और प्रोफेशनल लाइफ में भी। जहाँ तक पर्सनल लाइफ की बात है, हो सकता है अब आप उस स्टेज पे आ जाएं कि आप अपने आप को, जो सिंगल्स हैं उनके लिए कह रहा हूँ, जो थोड़ा अपने आप को अब अकेला फील करना शुरू कर देंगे, तो हो सकता है इस महीने आप थोड़ा किसी का साथ ढूंढने का प्रयत्न करें। और प्रोफेशनल लाइफ में भी आपको आगे बढ़ने के लिए किसी की सहायता इस महीने अवश्य बढ़ेगी। बार बार कुंडली में यही आ रहा है कि ओवरवर्क रहेगा इस महीने, मल्टीटास्किंग आपको बहुत करनी पड़ेगी, कई जगहों पे आप अपने हाथ ट्राई करेंगे, उसके कारण बॉडी और माइंड दोनों ही एग्जॉस्टेड हो जाएंगे। तो थोड़ा सा अपनी लाइफ में एक बैलेंस लाने का प्रयास करेंगे तो अच्छा रहेगा। और इसके साथ ही इंट्यूशन बहुत अच्छी रहेगी, तो हो सकता है इस महीने आप शेयर मार्केट आदि से भी काफ़ी लाभ अर्जित कर लें। कुछ नेगेटिव चीज़ें, कुछ नकारात्मक चीज़ें जिन जिनके बारे में आपको अवगत कराना चाहूँगा। एक, यदि आपको कहीं से रिकग्निशन नहीं मिला, कहीं से मान सम्मान नहीं मिला आपके कार्यों के लिए, तो बहुत जल्दी निराश हो जाएंगे और उसके कारण से आप बाकी सारे चीज़ों में अपना इन्वॉल्वमेंट कम कर देंगे। दूसरा, कोई प्रॉब्लम जिसको आपने बहुत जल्दबाजी में पास्ट में सुलटा दिया था कि भाई चलो, कहते हैं ना कि हाँ चलो इस पर मिट्टी डाल दो, चलो ये इसमें कोई कोई शॉर्टकट लेके आपने वो काम हटा दिया था अपने रास्ते से, वो जो आपने काम अधूरा छोड़ा हुआ था वो इस महीने वापस आएगा आपको तंग करने के लिए, तो उसके लिए भी रेडी रहिएगा। दूसरा, फाइनेंस मैनेजमेंट आप बहुत अच्छा नहीं कर पाएंगे, खर्चे बढ़ेंगे, आप देखभाल से खर्चे नहीं करेंगे, आप अपनी सेविंग्स का ध्यान नहीं रखेंगे और इसके कारण भी थोड़ा परेशान आप हो सकते हैं। जो महीने का शुरुआती भाग है ये आपके लिए स्पेशली अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ पे कई जगह पे आपको भाग्य का साथ अवश्य मिलेगा, स्पेशली पर्सनल लाइफ में। जो महीने का बीच का भाग है ये पैसे के लिए अच्छा रहेगा, नई अपॉर्चुनिटीज़ पैसे के लिए आ सकती हैं और वैसे भी आपकी लाइफ में महीने के बीच में बहुत कुछ नया होने वाला है। जो महीने का अंतिम भाग है ये थोड़ा आपके लिए प्रॉब्लमेटिक जाएगा, इसमें कई चीज़ें कंफ्यूजिंग करने वाली आपको होंगी, कई चीज़ों को लेकर आप कंफ्यूज रहेंगे, परेशान रहेंगे, भ्रम की स्थिति में रहेंगे, कई निर्णय आपको एकदम लेने पड़ सकते हैं जिसके लिए शायद आप तैयार नहीं हो और जैसा मैंने बताया था वही निर्णय आपके लिए थोड़े से परेशान करने वाले हो सकते हैं। अब चलते हैं करियर की तरफ। करियर के लिए महीना अच्छा रहेगा।
जो लोग जॉब करते हैं महीना बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि महीने के शुरुआती पंद्रह दिन आपके जो लग्न के स्वामी हैं वो दसवें घर में बैठेंगे, राजयोग बनाएंगे, तो करियर के लिए अच्छा समय रहेगा। वक्री बुध होंगे साथ में, वो महीने के शुरुआती भाग तक रहेंगे और उसके बाद वो नॉर्मल हो जाएंगे, यानी कि रेट्रोग्रेड से डायरेक्ट हो जाएंगे, मार्गी हो जाएंगे। तो बुध आदित्य योग बनेगा और लाभ स्थान के स्वामी है बुध, तो कार्य क्षेत्र से इस महीने बहुत सारा लाभ आने वाला है। तो ये महीना जॉब के लिए तो बहुत अच्छा है। और कुछ समय बाद यानी कि अट्ठारह तारीख के बाद या अट्ठारह तारीख को जो आपके कार्यस्थान के स्वामी हैं शुक्र, वो भी अपने घर में ही आ जाएंगे। तो ये महीना ओवरऑल आपके लिए जो लोग जॉब करते हैं स्पेशली बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। इस महीने जो भी चैलेंजेस आए कार्यक्षेत्र में उनको एक्सेप्ट कर कर आगे बढ़ने की कोशिश कीजिएगा। कुछ चेंजेस अवश्य आएंगे और वो चेंजेस अपने साथ अपॉर्चुनिटीज़ भी लाएंगे, तो इस चीज़ के लिए तैयार रहिएगा। शॉर्टकट्स मत अपनाइएगा किसी भी चीज़ में, कार्यक्षेत्र में शॉर्टकट्स आपने अपनाए तो वो आपके ही खिलाफ जाएंगे। ज़्यादा अपने आप को इमोशनली इन्वॉल्व मत कीजिएगा किसी के साथ भी अपने करियर में, मतलब कि जहाँ पे भी आप काम करते हैं आपके कलीग्स हों, कोई भी हो, ज़्यादा इमोशनल इन्वॉल्वमेंट यदि हुआ तो वो चीज़ थोड़े आपके ही विरुद्ध जाएगी। अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी आएंगी, लेकिन क्या आप उनको ले पाते हैं? मुझे लग रहा है कि कहीं कहीं पर कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आप मिस कर सकते हैं इस महीने। तो अपने सेंसेस को जितना खुला रखेंगे उतना आपके कार्यक्षेत्र के लिए अच्छा रहेगा। किसी चीज़ को लेकर बहुत प्रयत्न कर रहे थे, हो सकता है नई जॉब ढूंढ रहे थे या प्रमोशन के चांसेस आपको लग रहे थे और उसके लिए बहुत प्रयत्न कर रहे थे, तो वो नई जॉब भी आपको इस महीने में या कुछ ना कुछ सक्सेस उस संबंध में आपको इस महीने प्राप्त हो सकती है। दो तीन मुझे पॉइंट्स आपको बताने हैं जिसके बारे में थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। एक, ज़्यादा कंट्रोलिंग मत रहिएगा, जो कार्य सिर्फ आपका है सिर्फ उसी पे फोकस करना है। ज़्यादा किसी को कंट्रोल करने का प्रयास किया कार्यक्षेत्र में तो प्रॉब्लम होगी। दूसरा, जितने कॉन्फ्लिक्ट्स को बचा सकते हैं, जिन जितने कॉन्फ्लिक्ट से अपने आप को दूर रख सकते हैं, भले ही कि आपका कोई आर्गुमेंट ना आ रहा हो, किसी और का कोई वाद विवाद चल रहा हो, आप उसमें भी नहीं घुसिएगा, वो भी आपके लिए कुछ ना कुछ नेगेटिव इस महीने ला सकता है। दूसरा, जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया, मैं अभी दशांशा को थोड़ा सा ऑब्जर्व कर रहा था, तो मुझे यही लग रहा था कि इस महीने कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आएगी लेकिन शायद आप उसका फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे और वही चीज़ आपके लिए बहुत नकारात्मक आने वाले समय में साबित होगी। जो महीने का शुरुआती भाग है इसमें थोड़ा एक कंटेंटमेंट की, एक अपने जॉब से सेटिस्फेक्शन की भावना रहेगी जो आपको काफ़ी अच्छा फील कराएगी। जो महीने का बीच का भाग है इसमें जैसा मैंने कहा नई अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, नई जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं, कितना आप उसको समझ पाते हैं ये आपके ऊपर है। जो महीने का अंतिम भाग है ये बहुत अच्छा है, यहाँ पे आपको कोई नई गाइडेंस मिल सकती है अपने कार्य क्षेत्र के संबंध में और इंक्रीमेंट, पैसा बढ़ने के चांसेस भी महीने के अंतिम भाग में आपके लिए बहुत ज़्यादा रहेंगे। अब चलते हैं बिजनेस की तरफ। सातवें घर को भी देखा जाता है बिजनेस के लिए, तो सातवां घर तो स्ट्रांग है क्योंकि सातवें घर के स्वामी शनिदेव वहीं पर बैठेंगे और वक्री हो जाएंगे। तो ये महीना बिजनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जो लोग बिजनेस करते हैं, सिंह लग्न या राशि के जातक, उनके लिए महीना काफ़ी अच्छा रहेगा। नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, बिजनेस में आगे बढ़ पाएंगे, बिजनेस में प्रॉफिट होगा, मुनाफा होगा, हर चीज़ के चांसेस बहुत अच्छे दिख रहे हैं। आपसे मैं एक चीज़ कहूँगा कि कभी भी कोई पैसों के संबंध में कोई निर्णय आपको लेना है तो अगर आप उसमें हल्के से भी कंफ्यूज्ड हैं तो उस निर्णय को लेने के लिए किसी की मदद लीजिएगा, मतलब कि किसी से सलाह मशवरा करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अपने फैमिली के इश्यूज़ को अपने बिजनेस पर इस महीने हावी मत होने दीजिएगा, वरना थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आपको हो सकती है। कुछ नए आइडियाज़ आएंगे, यदि आपने उनको ढंग से इम्प्लीमेंट किया तो ये पूरा महीना आपके बिजनेस के लिए बहुत अच्छा जाने वाला है। आपको भाग्य का इस महीने बहुत साथ मिलेगा अपने बिजनेस में। अचानक से भाग्य बदल सकता है। जिन लोगों का बिजनेस बहुत समय से नहीं चल रहा था, वो जो रफ, एक रफ्तार होती है, एक लय होती है, एक रिदम होती है बिजनेस में, वो जो यदि आपका बिजनेस वो स्पीड नहीं पकड़ रहा था तो इस महीने उस संबंध में भी कुछ ना कुछ अच्छा आपको प्राप्त हो सकता है। बस मैं एक चीज़ कहूँगा जो बार बार मुझे लग रही है कि पर्सनल लाइफ को, फैमिली लाइफ को या उसमें जो भी चल रहा है उसको अपने बिजनेस पे इम्पैक्ट मत पड़ने दीजिएगा, उसका इम्पैक्ट अपने बिजनेस पे मत पड़ने दीजिएगा, वरना वहाँ से कुछ नकारात्मक आपके बिजनेस में हो सकता है। दो तीन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। एक, जो चीज़ आपके कंट्रोल में नहीं है उस चीज़ पे ज़्यादा फोकस नहीं करना। कई चीज़ें होती हैं, अब हमने हम बिज़नेस करते हैं, हमने किसी चीज़ में पैसा लगा दिया और वहाँ से पैसा धीरे धीरे वापस आ रहा है या काम उतनी स्पीड से नहीं हो रहा, तो वो सारी चीज़ आपके हाथ में नहीं होती, बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, तो हर चीज़ को कंट्रोल करने का प्रयास मत कीजिएगा। दूसरा, ज़्यादा खर्चा करने से बचिएगा। कभी-कभी ओवर एंथुजियास्टिक होके कि चलो भाई पैसा तो आ रहा है, पैसा और लगा देते हैं, ये महीना पैसा कमाने का है, ज़्यादा पैसा लगाइएगा मत। अब जो खर्चा होना होगा वो तो होता ही है, लेकिन ओवर स्पेंडिंग से आपको बचना पड़ेगा, वरना ये महीना आपके लिए थोड़ा नकारात्मक हो सकता है। दूसरा, कोई छोटा सा भी यदि सेटबैक हुआ आपको, भाई हल्का सा लॉस हो गया, उसको लेकर यदि बैठ गए कि अब तो मेरा काम नहीं चलेगा, ये हो, कई लोग होते हैं उनको हल्का हल्का सा भी लॉस हो जाता है, वो बहुत निराश हो जाते हैं और इस तरह से बिजनेस नहीं चलते। तो कोई भी सेटबैक होता है, कोई भी लॉस होता है, उसको एक्सेप्ट कीजिए और आगे बढ़ने का प्रयास कीजिएगा कीजिएगा, तभी इस महीने में आपके लिए कुछ अच्छा हो सकता है। जो महीने का शुरुआती भाग है ये आपके लिए बिजनेस के लिए बहुत अच्छा है। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ेंगी बिजनेस में, काम बढ़ेगा, लेकिन अच्छे रिजल्ट भी प्राप्त होंगे। कुछ यदि लॉसेस हो रहे थे तो उनकी रिकवरी भी हो सकती है। जो महीने का बीच का भाग है, यहाँ पर कुछ अड़चने ज़रूर आएंगी आपके बिजनेस में, लेकिन आप हर चीज़ को बहुत अच्छी तरह से निभा लेंगे, बहुत अच्छी तरह से चैलेंज की तरह एक्सेप्ट कर कर आगे बढ़ेंगे। कुछ यात्राएं आपको करनी पड़ सकती हैं बिजनेस के संबंध में महीने के बीच में। जो महीने का अंतिम भाग है, यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही दिख रहा है कि चैलेंजिंग तो रहेगा, लेकिन देखिए शनि वक्री होके बैठे हैं तो चैलेंज तो आपको देंगे, आपका कार्यभार बढ़ाएंगे, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ाएंगे, लेकिन आपको क्षमता भी देंगे, सामर्थ्य भी देंगे उस बिजनेस, उस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाने का, उस चैलेंज को एक्सेप्ट करने का और आगे बढ़ने का। तो ये आपके ऊपर है, आप किस तरह से चैलेंजेस को हैंडल करते हैं। तो महीने का अंतिम भाग है, काम बहुत रहेगा लेकिन वो काम फ़ायदेमंद रहेगा। यदि आप रियल एस्टेट से जुड़ा, मैन्युफैक्चरिंग कंस्ट्रक्शन से जुड़ा, या फिर यातायात से जुड़ा, या फिर हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री से जुड़ा, इन सबसे जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं तो इस महीने काफ़ी लाभ आने वाला है। लव लाइफ की तरफ सबसे पहले बात करेंगे नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन। जिनका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन था ये महीना उनके लिए अच्छा है। चीज़ें ठीक हो सकती हैं, चीज़ें वापस से पहले जैसी हो सकती हैं, एटलीस्ट उस रास्ते पे आप जा सकते हैं। अपॉर्चुनिटी मिलेगी आपको स्पेशली महीने के शुरुआती भाग में ही, तो उस चीज़ का आपको लाभ उठाना है। आपको प्रिपेयर रहना है कि यदि कोई भी ऐसी संभावना बनती है, ऐसी अपॉर्चुनिटी बनती है, तो आप उसको, उसका यूज़ करें, उसको यूटिलाइज़ करें। इसीलिए पहले से ही तैयारी कर लीजिएगा कि जब भी मौका मिलता है, जब भी कुछ पॉजिटिव संकेत आते हैं तो आप उसको यूटिलाइज़ करने की क्षमता रखें और उसके लिए तैयार रहें। तो अच्छा महीना है नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन को ठीक करने के लिए। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव महीना तो नहीं कहूँगा। मैं ये कहूँगा कि पहले समझिए कि आपको किस तरह का पार्टनर चाहिए। शायद अभी आप ही थोड़े अनक्लियर हैं, आपकी ही एक्सपेक्टेशंस अनक्लियर है कि आपको पार्टनर किस तरह का चाहिए। ये महीना है कि यदि आपका रिलेशनशिप नहीं स्टार्ट होता है, नहीं हो रहा है, तो क्यों चाहते हैं आप रिलेशनशिप में? क्या सिर्फ इसलिए चाहते हैं कि लोग कह रहे हैं कि भैया आप सिंगल हैं, या फिर आप खुद रिलेशनशिप चाहते हैं? अगर खुद चाहते हैं तो किस तरह का रिलेशनशिप चाहते हैं, किस तरह का व्यक्तित्व आप चाहते हैं? इन सब चीज़ों पर थोड़ा विचार करेंगे, जल्दबाजी मत कीजिएगा। ये जो रिलेशनशिप की चीज़ होती है, जो भी होता है, ये जल्दबाजी में नहीं करना चाहिए, थोड़ा समय लेकर ही इसमें किसी भी डिसीजन पे पहुंचेगा। तो ये महीना है सोच विचार का। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, यदि मैं उनकी बात करूं तो पांचवें स्थान को भी देखा जाता है सातवें के साथ। और देखिए काम त्रिकोण में इस महीने और काफ़ी आने वाले समय तक, एटलीस्ट जुलाई तक तो, क्योंकि केतु तो हैं ही और शनि भी हैं, काम त्रिकोण 3 7 11, तो दो जब पाप ग्रह हैं तो लव लाइफ में थोड़ी अड़चने तो आती हैं। तो ये तो मान लीजिए कि जुलाई तक आपके लव लाइफ में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स तो आएंगी, तो कोशिश कीजिएगा कि थोड़ा धैर्य बना के रखें, थोड़ा जल्दबाजी से बचें, ज़्यादा जजमेंटल ना हो अपने पार्टनर के प्रति, ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस भी उनसे मत रखें। कुछ प्रॉब्लम आती है तो उनसे डिस्कस कीजिए, अपनी कम्युनिकेशन खुली रखिए।
कुछ उन्होंने गलती करी और आप मुंह बना के बैठ गए तो चीज़ें वहीं से और मुश्किल होती जाएंगी। समय का ध्यान रखिएगा, कुछ इंपॉर्टेंट बात करनी होती है तो पहले अपने पार्टनर का मूड और परिस्थितियां देखकर ही आगे बढ़िएगा। अपने जो विश्वास है आप दोनों के बीच में, उसको जितना बढ़ाएंगे आप इस महीने उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। ज़्यादा ऐसी बातें कि आ, हम ये कर लेंगे वो कर लेंगे, मतलब कि हवाई बातें इस महीने ना ना करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। थोड़ा डाउन टू अर्थ अपने रिलेशनशिप को रखेंगे, अपने व्यक्तित्व को रखेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जैसा मैंने सिंगल लोगों के लिए कहा, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, जो लोग कपल्स हैं, उनके लिए भी ये कहूँगा ये महीना सोच विचार का है। क्या है आपके रिलेशनशिप का फ्यूचर, कहाँ आप जाता हुआ देखते हैं अपने रिलेशनशिप को, इन सब चीज़ों को सोच विचार करेंगे, इन सब चीज़ों का सोच विचार करेंगे तो आपके लिए पूरा महीना अच्छा रहेगा। दो तीन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। एक कि अपने पार्टनर को अपने जितना ही दर्जा दीजिएगा, ये मत समझिएगा कहीं पे भी कि आप उनसे सुपीरियर हैं। एक बार भी ये भावना आ गई तो आपके लिए गलत होगा। उसके साथ ही जब बात करेंगे तो बहुत सौम्यता से कीजिए। जैसे मैंने बोला था कि डाउन टू अर्थ रहना है। इस महीने हो सकता है कि आपका आपकी बात सही हो लेकिन आपने थोड़ा सा उसको रूड वे में कह दिया तो वहीं पे लड़ाइयाँ झगड़े स्टार्ट हो जाएंगे। इनसिक्योरिटी को अपने लाइफ में इस महीने साथ स्थान मत दीजिएगा। और इसके साथ ही मैं कहूँगा कि कुछ निर्णय जो आप बहुत डिले कर रहे हैं, स्पेशली अपने रिलेशनशिप के संबंध में, उस निर्णय पर भी इस महीने काम कीजिएगा। वो आपके लाइफ में होगा, आपको ज़्यादा पता होगा कि कौन सा वो निर्णय है। जो महीने का शुरुआती भाग है ये थोड़ा आपके लिए ट्रबल देने वाला रहेगा। इसमें बहुत कुछ नकारात्मक हो सकता है, कुछ गलत आपके द्वारा कहा जा सकता है, कुछ गलत आपके द्वारा किया जा सकता है। थोड़ा सा चिंताजनक समय होगा। फिर जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा, जो महीने का बीच का भाग आएगा, यहाँ पे थोड़ी बहुत चीज़ें ठीक होना शुरू हो जाएंगी। मेंटल कंपैटिबिलिटी थोड़ी बहुत ठीक होना शुरू हो जाएगी और उसके लिए आपको थोड़ा इनिशिएटिव लेना पड़ेगा। फिर जो महीने का अंतिम भाग है, स्पेशली 20 से 25 या 21 से 25, यहाँ पे आर्गुमेंट्स बहुत होंगे, यहाँ पे मतभेद बहुत होंगे, मतभेद होंगे, मनभेद होंगे। उसके बाद जो 25 से महीने का अंत तक का समय है, यहाँ पे चीज़ें फिर से सॉर्ट आउट होना शुरू हो जाएंगी। तो थोड़ा मिला जुला सा दिख रहा है ये महीना आपके लिए। चलते हैं मैरिड लाइफ की तरफ। मैरिड लाइफ के हिसाब से महीना थोड़ा सा नकारात्मक रहेगा क्योंकि शनि महाराज है, वक्री हो जाएंगे। वो भौतिक सुखों की प्राप्ति तो आपको करवाएंगे, लेकिन मैरिड लाइफ के लिए बहुत अच्छे नहीं होते आपके लिए। आपके लग्न के स्वामी के साथ जैसा मैंने बताया है कि अच्छे संबंध नहीं होते। वैसे भी शनिदेव सातवें घर में भले ही अपनी राशि में है, लेकिन अपना कारकत्व भी उनका होता है, अपना एक नेचर है, तो वो थोड़ा दूर ही करते हैं इन संबंधों से। तो थोड़ा सा ये महीना नेगेटिव रहेगा क्योंकि वक्री हो जाएंगे तो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक ये महीना रहने वाला है। केतु भी काम त्रिकोण में ही रहेंगे, तो चीज़ों को हैंडल मैरिड लाइफ में करना थोड़ा सा आपके लिए मुश्किल रहेगा। यदि आप दोनों के बीच में बहुत अच्छी कंपैटिबिलिटी है, प्यार है, तो तो आप झेल जाएंगे, लेकिन यदि नहीं है, चीज़ें ऑलरेडी प्रॉब्लमेटिक चल रही हैं, तो ये महीना आपके लिए बहुत मुश्किलदायक होने वाला है। बहुत सोच विचार करने पर आपको मजबूर करेगा ये महीना। क्या इस शादी का कुछ फ्यूचर है? क्या मैं आगे खुश रहूँगा अपने पार्टनर के साथ? ये सब चीज़ें आपके मन में बहुत आएंगी। मैं तो यही कहूँगा कि जो भी मन में चल रहा है, एक सही परिस्थिति, सही समय देखकर अपने लाइफ पार्टनर से डिस्कस कीजिएगा, क्योंकि इससे क्या हो सकता है, आप अपने मन की बातें रखेंगे, वो भी अपने मन की बातें रखेंगे, हो सकता है एक समन्वय बन जाए, एक कंपैटिबिलिटी उससे ही बन जाए। अदरवाइज तो ये महीना थोड़ा सा नकारात्मक ही मुझे दिख रहा है। आपको कई सारे क्वेश्चंस नहीं, उनका आंसर्स नहीं मिलेगा अपने लाइफ पार्टनर से। आप कुछ उनसे पूछेंगे, वो अवॉइड करेंगे, और ये भी आपके फ्रस्ट्रेशन को और बढ़ाएगा। जैसा मैंने कहा कि ये महीना है कम्युनिकेशन का, एक ओपन हार्ट कम्युनिकेशन का, तभी आपका वैवाहिक जीवन इस महीने सुचारू रूप से चल पाएगा। दो तीन चीज़ों का ध्यान रखिएगा, ज़्यादा डिफेंसिव मत हो जाइएगा। आपके लाइफ पार्टनर आपसे कुछ पूछते हैं तो ये नहीं कि पहले ही उनसे लड़ने लगे, पहले उनका जवाब दीजिए, समझिए कि वो क्या कह रहे हैं, हो सकता है कुछ अच्छा ही पूछ रहे हों। दूसरा, बार बार शादी से विश्वास उठेगा, अपने लाइफ पार्टनर से विश्वास उठेगा, और कभी-कभी बिना किसी कारण के, इस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है। दूसरा, उनकी तरफ ध्यान ना देना, उनकी चीज़ों पर, उनकी ज़रूरतों पर ध्यान ना देना, ये भी आपके लिए बहुत महंगा पड़ेगा। जो महीने का शुरुआती भाग है ये थोड़ा सा तब भी ठीक रहेगा, थोड़ी सी क्लैरिटी यहाँ पे तब भी रहेगी, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ेंगी चीज़ें थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक महीना शुरू हो जाएगा। आप थोड़े अथॉरिटेटिव रहेंगे, आप थोड़ा डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे, और यही चीज़ आपके लाइफ पार्टनर की तरफ से भी रहेगी। दोनों ही एक, या स्पेशली आपकी साइड से थोड़ा ज़्यादा होगा कि आप अलग रहना चाहेंगे, कि आप एटलीस्ट इस महीने तो बार बार आपके मन में आएगा कि कहीं अलग जाके रहता हूँ। बार बार जैसे ही घर में घुसेंगे एक अलग सा आपका व्यक्तित्व हो जाएगा, आपका मन करेगा सब कुछ छोड़ छाड़ कर, एटलीस्ट अपने पति पत्नी को छोड़ छाड़ कर कुछ दिन अलग से रहता हूँ। और मैं ये कहूँगा उसमें कुछ गलत भी नहीं होगा, क्योंकि अगर कुछ समय आप अपने घर से दूर, अपने पति पत्नी से दूर बिताते हैं, यदि आपको ऐसा मौका मिलता है अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, तो ऐसा कर लीजिएगा, उससे भी ये महीना थोड़ा बहुत आपके लिए सकारात्मक जा सकता है। जो महीने का अंतिम भाग है यहाँ पे मिला जुला सा रहेगा, दोनों साइड से एफर्ट्स रहेंगे शायद कि हाँ भाई थोड़ी मैच्योरिटी आएगी कि चीज़ों को सुलझा लेते हैं, लेकिन फिर से महीने के अंत में जाते जाते कुछ ना कुछ होगा जिसके कारण बहुत तीखी आर्गूमेंट्स आप दोनों के बीच में हो सकती है। तो थोड़ा सा नकारात्मक महीना है शादी के लिए। चलते हैं स्टूडेंट्स की तरफ। जो महीना है ये वैसे ठीक ही रहेगा आपके लिए, क्योंकि आपके जो पांचवें भाव के स्वामी हैं यानी कि बृहस्पति, वो आठवें घर में गए हैं और वहाँ पे विपरीत राजयोग बना रहे हैं और मंगल के साथ होंगे। तो स्पेशली जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, जिनका कोई एग्ज़ाम पड़ता है, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम पड़ता है, ये पूरा ही महीना उनके लिए ऑलमोस्ट बहुत अच्छा रहेगा, अच्छे ही रिजल्ट उनको प्राप्त होंगे। और ओवरऑल स्टूडेंट्स के लिए भी महीना ठीक है, लेकिन थोड़ी अनिश्चितता रहेगी, थोड़ा डिटेल में बाद में बात करूंगा। तो महीना नेगेटिव नहीं है, पॉजिटिव ही है। जिनका एग्ज़ाम है उनके लिए तो महीना बहुत अच्छा है। यदि आपका महीने के शुरुआती भाग में कोई एग्ज़ाम पड़ता है तो अच्छा समय है। मेन चीज़ डिपेंड करेगी कि आपका अपने ऊपर विश्वास कितना है। यदि आपका विश्वास अच्छा है अपने ऊपर, कॉन्फिडेंस अच्छा है, तो आप कोई भी एग्ज़ाम क्लियर कर सकते हैं। जो महीने का बीच का भाग है ये अच्छा है, लेकिन मुझे लग रहा है, जैसा मैं देख रहा हूँ, कि हो सकता है आपकी सेहत आपका साथ ना दे। तो यदि कुछ नकारात्मक आपके एग्ज़ाम में होगा तो वो होगा आपकी सेहत के कारण। कहीं भी आपकी सेहत या तो बिगड़ सकती है, आपका साथ ना देगी, तो वहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। जो महीने का अंतिम भाग है ये भी आपके जो एग्ज़ाम के लिए, कोई भी आपका एग्ज़ाम होता है उसके लिए बहुत अच्छा समय रहेगा, अच्छा ही रिजल्ट इसमें भी आपको प्राप्त होगा। तो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो पूरा महीना बहुत अच्छा है। जो हायर स्टडीज़ करते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा महीना है, क्योंकि पांचवें स्थान के स्वामी अष्टम में है, तो रिसर्च बेस्ड कुछ करते हैं आप, महीना बहुत अच्छा है। आप आगे बढ़ना चाहेंगे बहुत तेज़ी से, और यहीं पे आपके लिए थोड़ी गलती हो जाएगी, आपसे थोड़ी गलती हो जाएगी। इस महीने आपको धैर्य बहुत दिखाना है। एनर्जी बहुत होती है स्टूडेंट्स में, यंग होते हैं, तो उस एनर्जी को थोड़ा चैनलाइज कीजिएगा। किसी पे ज़्यादा ओवर इमोशनल डिपेंडेंट मत रहिएगा। अपने इमोशंस को ज़्यादा कंट्रोल करके रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। कई जगह थोड़े इलॉजिकल हो जाएंगे, तो थोड़ा लॉजिक कंक्लूजन तक पहुंचने की कोशिश करेंगे इस महीने, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आसपास अपॉर्चुनिटीज़ देखिए, अपने A B C D plan बना के चलिए, एक ही प्लान लाइफ में मत रखिए, उसका कोई अल्टरनेटिव प्लान भी अपने साथ लेके चलिए। मेडिटेशन करेंगे, ध्यान लगाएंगे तो आपके लिए महीना बहुत अच्छा रहेगा। दो तीन चीज़ों का ध्यान रखिएगा जो मुझे लग रहा है। एक तो अपने आप को चेंज नहीं करेंगे, फ्लेक्सिबल नहीं रहेंगे, वो आपके लिए इस महीने नकारात्मक होगा, क्योंकि स्थिर स्वभाव की राशि है तो कभी-कभी होता है। तो थोड़ा फ्लेक्सिबल रहेंगे तो अच्छा रहेगा, नहीं रहेंगे तो प्रॉब्लम होगी। दूसरा, कई लोगों से जानबूझ के या अनजाने में झड़प आपकी होगी, आर्ग्यूमेंट्स होंगे, उस चीज़ से भी बचने की कोशिश कीजिएगा क्योंकि आपको आपकी एनर्जी बहुत खा लेंगे, आपका टाइम बहुत खा लेंगे। और तीसरा, प्लानिंग अगर नहीं करी, अगर अपने एग्ज़ाम्स को, अपने स्टडीज़ को इस महीने आपने प्लान नहीं करा तो आपके लिए महीना बहुत प्रॉब्लमेटिक होगा। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा। बात करते हैं सेहत की। आ, सेहत के लिए देखिए मिला जुला सा महीना रहेगा, आ, क्योंकि शनिदेव देख रहे हैं छठे भाव के स्वामी हैं तो थोड़ी बहुत सेहत तो बिगड़ेगी। और सूर्य जो आपके लग्न के स्वामी हैं वो भी बुध के साथ रहेंगे और बुध महीने के शुरुआत में वक्री रहेंगे। और इसके साथ ही जो बुध है वो आपके लिए जब आपके लग्न के स्वामी के साथ ही रहते हैं लेकिन थोड़ा प्रभावित भी करते हैं हेल्थ वाइज। तो मिला जुला सा महीना रहेगा ये आपके हेल्थ के संबंध में। कौन कौन सी बीमारियां आपको तंग कर सकती हैं? जो महीने का शुरुआती भाग है इसमें आपको थोड़ी mental tensions, anxiety, sleep disorders और कफ रोग तंग करेंगे। खांसी, जुकाम, कफ, ये सारी प्रॉब्लम्स आपको तंग करेंगी। जो महीने का बीच का भाग है इसमें डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स और बॉडी पेन, वात रोग, कॉन्स्टिपेशन आदि ये सब तंग करेगा। और जो महीने का अंतिम भाग है इसमें हड्डियों से संबंधित रोग, एसिडिटी की प्रॉब्लम और लोअर बैक से संबंधित प्रॉब्लम्स तंग करेंगी। आपके लिए उपाय यह है कि महीने की शुरुआत में ही किसी भी शिव मंदिर में गुड़, चीनी, चने की दाल और घी का दान करके आइएगा और वहाँ बैठकर शिव चालीसा का पांच बार पाठ करके आइएगा। यही आपके लिए सर्वोत्तम उपाय रहेगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।